हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे हम नेक्स्ट चैप्टर EVS का, जो कि हमारा अध्याय आठ है, हमारा भोजन, यानी कि हमारे भोजन से किस किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यहाँ पर उनके बारे में बात करेंगे। ओके, तो इस वीडियो का आप एंड तक देखते रहिएगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो इससे पहले मैं आपको सात चैप्टर तक करवा चुका हूँ, अगर आपने वीडियोस देखी है तो ठीक है, नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ पर जाकर देख सकते हो, नहीं तो अलग से चैनल में प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर भी जाकर देख सकते हो। आज तो हम बात करेंगे हमारे भोजन से किस किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके बारे में। तो पहला पॉइंट देखिए, पॉइंट वाइज मैंने लिख रखे हैं। पहला, हमें भूख लगी है इसका पता मस्तिष्क के विशेष केंद्र के द्वारा लगता है। अब मस्तिष्क का कौन सा विशेष, ऐसा कौन सा भाग है जिसके द्वारा हमें भूख का पता लगता है? तो ध्यान रखिएगा, जो मस्तिष्क होता है वो पूरे का पूरा भाग से हमें पता नहीं लगता कि हमें भूख लगी है कि नहीं लगा, या ये नहीं पता लगता पेट के कारण कि हमें भूख लगा है। ध्यान रखिए, कई बच्चे सोचेंगे हमें पेट के कारण पता लगता है कि भूख लगी है कि नहीं। देखिए, अगर आपको भूख लगती है तो पहला पेट में कुछ होता है और पेट अपना सारी चीज़ें भेजता है दिमाग के पास, और दिमाग भेजता, दिमाग को पता लगता है, फिर आपको पता लगता है। ओके, तो भूख लगने पर जो पता लगता है मस्तिष्क के आपके हाइपोथैलेमस के नाम का एक चीज है, आपका एक ब्रेन का पार्ट है, वहां पर जाकर इस चीज का पता लगता है। तो कहां पर है, तो ध्यान रखिएगा इस नाम को हाइपोथैलेमस। ओके, काफी बार पूछा जाता है, इसको ध्यान रखिएगा इस नाम को। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है कि छोटे बच्चों का भोजन दूध है, क्योंकि वह अन्य प्रकार के भोजन को ना तो खा सकते हैं और ना ही पचा सकते हैं। क्योंकि छोटे बच्चे जो होते हैं उनका जो खाने की और पाचन शक्ति होती है वो केवल दूध तक ही सीमित होती है, और दूध भी कैसा, बिल्कुल पतला दूध होता है, और जो कि आपने भी पता है जो कि माता के से प्राप्त होता है, बस उसी को ही दूध को पी सकते हैं और उसी के लिए बस उसको ही पचा सकते हैं, उससे ज़्यादा चीज़ें वो नहीं पचा सकते हैं। इसलिए उनका क्या कहला जाता है, भोजन केवल दूध ही होता है। जैसे जैसे वो बड़ा होता है वैसे वैसे वो चीज़ों को खाता है और समझता है इन चीज़ों को। नेक्स्ट है पकाने के तरीके। एक बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि पकाने के कितने तरीके हैं, तो ध्यान रखिएगा पकाने के चार तरीके हैं, भून कर, उबाल कर, तल कर या सेक कर। ओके, तो ये चार प्रकार के तरीके हैं जिसे आप अपने भोजन को पका सकते हो, उबाल सकते हो, भून सकते हो, तल सकते हो, सेक सकते हो। ये सारे के सारे क्या है आपके भोजन पकाने के तरीके हैं। नेक्स्ट है आपका कि खाली पेट होने से बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लगता है। इसी को देखते हुए जो मिड डे मील स्टार्ट करा गया था स्कूल में, इसलिए स्टार्ट करा गया था क्योंकि बच्चों को फ्री में एजुकेशन तो दी जा रही थी, लेकिन पेट ही खाली होगा तो बच्चे का पढ़ाई में मन कहाँ लगेगा। तो खाली पेट होने के कारण बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लगता। अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार एक, ध्यान रखिएगा अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार एक को उच्च न्यायालय यानी कि जो उच्चतम न्यायालय है ने कक्षा एक से लेकर आठ तक के बच्चों को मध्य भोजन अधिकार दिया। मतलब जो आपका मिड डे मील होता है उस भोजन का अधिकार दिया है।
कि उन्हें पका गर्म खाना मिलना चाहिए। ध्यान रखिएगा, पका और गर्म खाना मिलना चाहिए। इससे पहले हल्का सा यहाँ पर अधिकार दिया, उसके आगे हल्का सा जो बता रहा हूँ मैं, ध्यान रखिएगा, इससे पहले जो मिलता था खाना वो पैकेट बंद मिलता था, गर्म और पका हुआ खाना नहीं मिलता था, कच्चे के रूप में मिलता था। ओके, तो कब दिया था ये? 28 नवंबर 2001 को ये निर्णय दिया गया था। नेक्स्ट है जीभ के आगे के भाग। ध्यान रखिएगा, जो जीभ से हमें जो स्वादों का पता लगता है वो क्या है, हमें जीभों से ही पता लगता है स्वादों का स्वाद, यानी कि जो चीज़ों का स्वाद होता है, और वो क्या है, आपका एक संवेदी अंग है। और जीभ के किस भाग से किस प्रकार के स्वादों का प्रकार पता चलता है, तो ध्यान रखिए जीभ के आगे वाले भाग से क्या पता लगता है, मीठे का पता लगता है। चार भागों में डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है आपके जीभों को, जो कि आगे वाले भाग से मीठे का पता लगता है, बीच वाले भाग से नमकीन का, बगल वाले से खट्टे का, और पीछे वाले के कैसे पता लगता है, कड़वे का। तो एक क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा चुका है, तो जीभ मीठे, जीभ के कौन से भाग से हमें मीठा या कड़वे का स्वाद मिलता है, अधिकतर जो पूछा जाता है वो कड़वा यानी कि तीखे का और मीठे का ही पूछा जाता है। तो पीछे के हिस्से से और आगे के हिस्से से मीठा और कड़वे का स्वाद मिलता है। डायरेक्टली इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। जीभ पर चार तरह के 900 स्वाद ग्रंथियां होती है। चार प्रकार के कौन से, जो कि मैंने अभी आपको बताया, आगे पीछे दाएं बाएं, नमकीन, खट्टा, कड़वा और मीठा, ये चार प्रकार के होते हैं। और इनके साथ साथ में 900 स्वाद ग्रंथियां होती हैं जिसके द्वारा हमें स्वाद का पता लग पाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट है, चबाकर खाने से लार से टाइलिन निकलकर स्टार्च का माल्टोज शुगर में बदल देता है। ध्यान रखिएगा, चबाकर अगर आप अपने खाने को, अपने पाचन तंत्रिया को, अपने स्किन को ग्लो करना चाहते हो, ध्यान रखिएगा तीनों राजे हैं, पेट के पाचन तंत्रिया को, अपने स्किन को अच्छे तरीके से ग्लो करना चाहते हो तो खाने को क्या करो, अच्छे से चबा के खाओ। वैसे कहा जाता है कि खाने को जितना अच्छे तरीके से आप चबाओगे पेट को उतनी ही कम मेहनत करनी पड़ेगी। अगर खाने को आपने आधा चबाया और आधा निगल गए तो पेट को आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी उस खाने को पचाने के लिए। अगर आप खाने को ज़्यादा अच्छे तरीके से चबाते हो तो क्या हो गया, खाना वहीं पर ही पीस पीस हो जाता है और आपके पेट में जाकर उसको पचाने में उसकी कम मेहनत लगती है। इसलिए खाने जो चबाते हो आपकी जो लार निकलती है, टाइलिन निकल कर उसमें स्टार्च के द्वारा वो माल्टोज शुगर में बदल जाती है और जिससे हमें भोजन क्या लगता है, मीठा मीठा सा लगता होगा। ध्यान रख, आपने देखा भी होगा, हल्का सा महसूस भी करा होगा कि खाना क्या लगने लग जाता है, हल्का मीठा मीठा सा लग जा लगने लग जाता है, वो इसी के द्वारा लगता है आपको। ओके, नेक्स्ट है, धीरे धीरे खाने से पाचन रस पूर्ण रूप से भोजन पर कार्य करता है और पाचन ठीक होता है। मतलब ज़्यादा चबाकर आप देखते हो कई व्यक्ति जल्दी जल्दी चबाकर निगल लेते हैं, लेकिन आप आराम से धीरे धीरे चबाओगे, उसको पूर्ण रूप से अपने मुंह के अंदर चबाकर फिर निगलोगे ना, तो खाने में आपका खाना भी सही रहेगा, आपका पाचन तंत्रिया भी सही रहेगी और आपका पाचन भी ठीक तरीके से हो पाएगा।
नेक्स्ट है, अगर किसी को रोग जैसे पाचन तंत्र का रोग होता है, उसका मेन कारण यही है, वो सही तरीके से खाने को चबाकर नहीं खा पाता है या नहीं खाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, मानव के दो बार दांत निकलते हैं। कौन कौन से? एक तो दूध के दांत और दूसरा है अस्थायी दांत या स्थायी दांत बोल सकते हो। पहले को अस्थायी दांत बोलते हैं, दूध के दांत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और दूध के दांतों की संख्या कितनी होती है? तो दूध के दांतों की संख्या 20 होती है, जो कि टूटकर दोबारा आ जाते हैं। लेकिन स्थायी दांत एक बार टूट गए तो दोबारा नहीं आते हैं, जिनकी संख्या 32 होती है। जो नॉर्मली गिना जाता है वो 32 होता है, किसी किसी के जबड़ों में 33-34 भी मिल जाते हैं। ओके, लेकिन जो मेन है हम 32 को ही लेके चलेंगे, जो कि एनसीईआरटी बुक्स में लिखा गया है। मानव में 20 दांत दो बार निकलते हैं। कौन से? दूध के दांत जो होते हैं वो 20 बार 20 जो दांत होते हैं वो दो बार निकलते हैं। एक बार टूट गए तो दोबारा आ जाएंगे, लेकिन दोबारा टूटे तो फिर नहीं आते हैं। दांत एनिमल मान जो आपके जो दांत में होता है वो एनिमल मानव शरीर का सबसे कठोरतम भाग है, यानी कि जो दांत है वो आपका एमएल से बना हुआ है, जो कि आपके शरीर का सबसे कठोरतम भाग है, जो कि कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है। किस चीज़ का बना होता है? कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है। पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा। मानव दांत कितने प्रकार के होते हैं? चार तरह के। कौन कौन से? पहला आपका कृतक, जिसको आप इंग्लिश में क्या बोलते हो? इंसीजर, जिसकी संख्या कितनी होती है? आठ होती है, जो कि क्या करती है? काटने के, यानी कि खाने को काटना, जो आगे के हिस्से होते हैं काटने के काम आता है वो। नेक्स्ट है आपका दूसरा रंध्रक, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? कैनिन कहते हैं, जो कि किस लिए काम आते हैं? वो चीरने के लिए काम आते हैं। देखा होगा जो आगे के दांत के बगल में एक और इस बगल में दो, एक दूसरा, तो ऊपर नीचे दो दो होते हैं। कितनी संख्या होती है इनकी? चार होती है। और जो दांत की संख्या क्रम नंबर होता है तो तीसरे नंबर का ये दांत होता है ये आपका। ओके, तीसरा आपका अग्रचर्वण, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं आपका? प्रोमर परमोलर कहते हैं। परमोलर इंग्लिश में कहते हैं, जो कि किस काम आता है? ये पीसने के काम आता है, जो कि दांतों की संख्या में चौथे और पांचवें नंबर का ये दांत होता है। नेक्स्ट आपका चर्वणक, जिसको आप इंग्लिश में मोलर कहते हो, ये किस लिए काम आता है? तो ये आपके ग्रेडिंग या आपके क्रॉस्टिंग के लिए काम आता है, जो कि आपका छठ छठा, सातवें और आठवें नंबर का दांत होता है, यही होता है आपका। ओके, तो टोटल मिलाकर चार प्रकार के दांत होते हैं, जिनकी संख्या कितनी होती है आपकी? बत्तीस संख्या होती है। अगर आपसे पूछा जाए कि दांतों का सूत्र क्या होता है, तो दांतों का सूत्र दो एक दो तीन अपॉन में दो एक दो तीन होता है। एनसीईआरटी बुक्स में खोलोगे तो आपको पता चलेगा इक्कीस तेईस इक्कीस तेईस। तो ध्यान रखिएगा, दांतों का सूत्र आपसे पूछा जाए तो ये होता है। नेक्स्ट है कहानी खिड़की वाले पेट की, राजेश उत्साही द्वारा लिखित कविता से लेकर बनाई गई है। यह कविता अगस्त उन्नीस सौ पिचासी की चकमक पत्रिका में दी गई थी। तो ध्यान रखिएगा कहानी को खिड़की वाले पेट की क्या है कहानी, तो एक सैनिक को गोली लगने के बावजूद उस गोली के बाद जो डॉक्टर उसका इलाज करता है तो उस पेट में से देखता है, वो जो होल होता है उसके पेट में, उसके द्वारा देखता है कि भोजन बाहर की प्रक्रिया अंदर ज़्यादा तेज गति से पचता है। उसी को उसने क्या कहानी का नाम दे दिया था, खिड़की वाले पेट की। क्या कहानी है उसके बारे में विस्तार से बात करते हैं।
पेट में झांका जाना कहानी अनीता रामपाल द्वारा रचित है और इसी में अगस्त उन्नीस की चकमक पत्रिका में लिया गया था। तो ये उसी कहानी है जब आपको उसको गोली लगती है वो तो गोली के द्वारा जो डॉक्टर उसको देखता है और बोलता है कि बाहर के द्वारा ज़्यादा आपका पाचन तंत्रिया कहाँ सक्रिय होती है आपके पेट में। तो देखो ये रहा वो पॉइंट कि मार्टिन नामक सैनिक के पेट में गोली लगने से छेद होने पर डॉक्टर बोमोट ने के पास ले जाया गया। तो एक डॉक्टर है मार्टिन नामक सैनिक के पेट में गोली लगी है, वहां पर ले जाया गया है और डॉक्टर ने बताया कि पेट में भोजन बाहर की अपेक्षा जल्दी पचता है क्योंकि पाचन रस पेट के हिलने से जल्दी सक्रिय होता है। तो यहाँ पर इसीलिए इसके कहानी को क्या नाम दिया था, खिड़की वाले पेट की, क्योंकि पेट में गोली लगने के कारण होल हो गया था और उस होल के चक्कर में डॉक्टर ने उस छेद के देख, छेद में से देख, जैसे हम घर की खिड़की से देखते हैं बाहर, वैसे ही उस डॉक्टर ने उस पेट में देखा, तो इसलिए उसका नाम क्या रख दिया, खिड़की वाले पेट की कहानी रख दिया था। ओके, तो जो पाचन रस होता है पेट हिलने के कारण क्या हो जाता है, अंदर सक्रिय हो जाता है, जिसके कारण अंदर पाचन तंत्रिया ज़्यादा तेज गति से कार्य कर पाती है। नेक्स्ट है, हमारे पेट के अंदर का तापमान कितना होता है, तो 30 डिग्री सेल्सियस होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, काफी बार पूछा जा चुका है ये। नेक्स्ट है, ग्लूकोज को तुरंत ऊर्जा का स्रोत भी कहते हैं। आपने देखा होगा अगर आप किसी प्रकार का भोजन के आपके पानी की कमी होती है तो या तो ORS दिया जाता है, और किसी प्रकार के आपके शरीर में जान नहीं होती तो हॉस्पिटल में जाते ही सबसे पहले आपकी ग्लूकोज की बोतल चढ़ाई जाती है। तो ग्लूकोज क्या है, आपका तुरंत ऊर्जा का स्रोत है। नमक चीनी घोल पिलाने से शरीर में लवण पानी की कमी पूरी होती है। तो ध्यान रखिएगा, जब भी आपको डायरिया हो जाता है या फिर आपके दस्त लग जाते हैं या फिर उल्टी किसी भी प्रकार की होती है तो जिसके कारण आपके शरीर में पानी की कमी हो जाती है और फिर क्या होता है, आपको चक्कर आने लग जाते हैं। तो उसको दूर करने के लिए क्या करा जाता है, नमक चीनी का घोल पिलाया जाता है आपको, क्यों, या फिर WHORS का पैकेट लाकर उसको पिलाया जाता है, क्योंकि वो आपके पानी की पूर्ति की कमी का जो होती है वो पूरी करता है। जो मिठास की और नमक का, उसका भी शरीर में बराबर लेवल होना चाहिए, उसी को ये पूरा करता है। जैसे कि डायरिया, उल्टी, दस्त में शरीर पानी की कमी हो जाती है और चक्कर आते हैं, तो वही है आपका, इसी को दूर करने के लिए आपको ये चीज़ घोल पिलाकर पिलाया जाता है, जिसका आपके शरीर में इसका पूरा हो सके। जैसे कि ज़्यादा दस्त से शरीर में पानी की कमी हो जाती है और फलतः नमक, शक्कर और पानी का घोल पिलाते रहना चाहिए, या ORS भी आप उसको दे सकते हो, जो कि आपके आजकल मेडिकल साइंस में आपका एक तरीके से पैकेट दे दिया गया है। चीनी नमक घोलने में कौन इतनी मेहनत करे, पैकेट फाड़ो, घोलो और पिला दो, है ना। तो ये ध्यान रखिएगा, वो आपका देसी इलाज है और ये आजकल की मेडिसिन है। नेक्स्ट है आपका मरसमास रोग पाँच साल तक के बच्चों को होता है। ध्यान रखिएगा, एक रोग होता है ये, जिसमें आपके क्या होता है, बच्चे के अंदर हाथ पांव पैर पांव उसके पतले हो जाते हैं, उसी रोग को एक कहा जाता है।
इसमें बच्चों के हाथ पैर पतले व पेट फूल जाता है या फूला हुआ होता है। फलतः बच्चा तीन साल का दिखता है। अक्सर बच्चा बीमार भी रहता है और बहुत बार स्कूल भी नहीं जा पाता है तथा खेलने की ताकत भी नहीं रहती है। इसका इलाज क्या है? सही खाना। तो ध्यान रखिएगा, अधिकतर कितने साल के बच्चे को होता है? पाँच साल के बच्चे को होता है, जिसमें आपके हाथ पाँव क्या होते हैं? पतले होते हैं और पेट क्या होता है? फूला हुआ होता है। और इसका सही इलाज क्या है? तो पूर्ण रूप से पौष्टिक जो खाना होता है वो सही इसका इलाज है। तो ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट है आपके क्वाशियोरकर रोग में पैर से दर्द, पैर में यहाँ पर हल्का सा मिसप्रिंट हो गया, पैर में से दर्द रहता है, फुर्ती नहीं। ज़्यादा टीवी देखने से बालक का शरीर मोटा, थुलथुला व आलसी हो जाता है। यह सात वर्ष तक के बच्चे को हो जाता है। फलतः बच्चा अपनी उम्र से बड़ा दिखता है। इसका इलाज भी क्या है आपका? सही रूप से खाना। तो ये दोनों बीमारी ऐसी है जिसमें आपके शरीर या तो दुबला पतला हो जाएगा या फिर मोटा थुलथुला हो जाएगा। तो दोनों बीमारी को ध्यान रखिएगा और दोनों की एज क्या है उसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है उड़ीसा की, आपका उड़ीसा में एक जगह है, वहाँ पर कलहड़ी में कहाँ क्या है वहाँ पर, तो चावल की सबसे ज़्यादा पैदावार वहीं पर ही होती है, लेकिन सबसे अधिक भूखमरी भी आपकी कलहड़ी में ही है। ध्यान रखिएगा, सबसे ज़्यादा इंडिया में सबसे ज़्यादा चावल वहीं पर ही उत्पन्न होते हैं और सबसे ज़्यादा भूखमरी भी वहीं पर ही है। क्वेश्चन पूछा गया था तो ध्यान रखिएगा कि चावल के उत्पादन कहाँ पर होता है सबसे ज़्यादा उड़ीसा में, तो ऑप्शन को ध्यान रखना। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है वस्तुओं के पैकेट पर मूल्य, वजन, तारीख और निर्माता आदि का विवरण छपा छपा होता है। अगर आपने देखा होगा, ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा गया था कि पैकेट पर क्या-क्या होता है, तो आजकल पैकेट पर इंग्रेडिएंट क्या-क्या मिला हुआ है वो भी मिलता है, पता रहता है, और उसके अंदर कितना फैट है, कितना आपके कैलोरीज है वो भी लिखा रहता है। तो उन चीज़ों को ध्यान रखिएगा कि पैकेट पे आपकी क्या-क्या चीज़ें लिखी रहती हैं। डायरेक्टली कई बार ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। या फिर आपका जो कि कई बार पूछा जाता है कि आम को आगे काफ़ी लंबे समय तक इस्तेमाल करने के लिए क्या करा जाता है, तो उनका अचार बना लिया जाता है या फिर आम के आम पापड़ बना लिए जाते हैं। तो इन क्वेश्चनों को भी ध्यान रखना, ये बेसिक क्वेश्चन है, आप सभी को पता भी होंगे। तो ये था आज हमारा नेक्स्ट चैप्टर एट्थ, जो कि था हमारा भोजन। नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे हम अध्याय नाइन के बारे में, जो कि है हमारा जल, यानी कि वाटर से किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उसके बारे में। ओके, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाकर वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।